Professor Kalinga में आपका स्वागत है और आज हो चुकी है दो महत्वपूर्ण ड्रॉ indian football के लिए और दोनों ड्रॉ के बारे में हमने डिटेल में बात करेंगे, उनकी न प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे, किस तरीके से वो दिक्कत हो सकती है INDIAN TEAM को और कितना बेनिफिट हो सकता है INDIAN TEAM को, सब जो है आज ही बात करेंगे। और लास्ट में हम बात करेंगे कि india इस बार वर्ल्ड कप की राउंड टू से आगे जा सकता है क्या। So stay tuned till the end of this video and don't forget to support Indian football by subscribing Professor Kalinga. पहले बात करेंगे 2022, अ, मतलब जो कि 2023 है हमारा, क्योंकि लेट हो गया है, उसके Asian Games के बारे में बात करेंगे कि भाई INDIAN TEAM जो बहुत मतलब मारा पीटा करके, आंदोलन करके, संग्राम करके जो india टीम की सिलेक्ट हुई एंड इसमें हर indian फैन की जो अवदान रही है वो तो कोई मतलब मना नहीं कर सकता है। और मतलब this the best thing no for an Indian fan to fight it out against the system and make it happen. और जब हो चुका है उसके तुरंत बाद हमें खुशी की किरण दिखी, क्योंकि हम ग्रुप ए में आए और ग्रुप ए में पहला नाम हमारा आया था। By the way same FIFA में भी वही हुआ कि हम ग्रुप ए में वहाँ पे भी आए FIFA Qualifier में, यहाँ पे भी ग्रुप ए में क्वालिफायर आए। 10 से 15 मिनट का डिफरेंस है, बट फिर भी पता नहीं कनेक्शन तो है। तो हम india में आ गए और चाइना तो पहले ही से ही था क्योंकि वो अपना ये है, आ, क्या बोल सकते हैं, होस्ट है। तो चाइना और india तो पक्की होगी सडनली। उसके बाद हमारे पास म्यांमार आया। सो म्यांमार का आना अब बहुत ही अच्छा रहा क्योंकि india म्यांमार के साथ मैच जो है थोड़ी इजी रही हमारे लिए रहेगी। फिर उसके बाद अपना जाना पहचाना, जैसे india और पाकिस्तान क्रिकेट में होते हैं, football में ऐसे बांग्लादेश हर जगह पीछे पीछे रहता है, तो बांग्लादेश आ गया। तो China, Bangladesh, Myanmar and India best group है, ट्रस्ट मी, ये हमारे लिए बेस्ट ग्रुप है, इससे अच्छा ग्रुप नहीं मिल सकता है। और म्यांमार बांग्लादेश को हम हरा सकते हैं और चाइना के अगेंस्ट में देखने लायक रहेगा कि how we are going to go beyond that. और बोलते हैं ना कि हमें टफ टीम चाहिए, अच्छी टीम के साथ खेलना है, फ्री में मिल गया हमें। चाइना ऐसी टीम इस बार फ्री में मिल गया। मतलब साल में हम कितने अच्छे अच्छे मैचेस खेल रहे हैं। हम अभी लेबनान से खेल चुके हैं, जीत गए हैं। हम कुवैत से खेले, कुवैत से दो बार ड्रॉ किए हैं। उसके बाद हम खेलेंगे इराक से, फिर हम पैलेस्टाइन से खेलेंगे, फिर लेबनान वगैरह तो खेलेंगे ही खेलेंगे, हम थाईलैंड से भी खेलेंगे। और अब हमें फ्री में चाइना ऐसे टीम के साथ खेलने को मिल रहा है, तो गलत क्या है भाई? यही तो चाहते थे हम, इसलिए तो फाइट कर रहे थे। हमें ट्रॉ-, ट्रॉफी जीतने का चांस, हमें गोल्ड नहीं जीतना है, बट हमें बस मैचेस खेलनी है और ये चाइना ऐसे टीम के साथ हम मैचेस खेलेंगे जिससे हमारी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी पता चलेगा और हमारा लेवल अप होगा। सो बहुत ही बढ़िया ड्रॉ है, यहाँ से हम नॉकआउट जा रहे हैं। मेरे हिसाब से ये semifinal, quarter final, semifinal is something I am looking for, and this Indian team and with under 23 with the 3 top pillar of the indian football Sangen Jhingan then Sandhu and Chhetri sir, ये तीनों और जो हमारी प्योर टैलेंट है, अपने रॉ टैलेंट मिलके with Stimac I am sure हम लोग सेमीफाइनल तक जा सकते हैं। Coming back to most important, मेरे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है round two of preliminary draw for world cup 2026। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे indian फ़ैन के लिए, indian football के लिए और हर indian स्पोर्ट्स फ़ैन के लिए, क्योंकि ये जो है ना, ये हमें बना सकता है एक बेस्ट गेम और one of the popular game in India by reaching to world cup, जो कि बहुत कि हर किसी का सपना है भाई कि फीफा वर्ल्ड कप में india खेले और india जैसी डेवलपिंग कंट्री वहाँ पे ना खेले, fifa को ही लॉस है, एट द सेम टाइम हमें भी लॉस है। और इसमें हमारी फिर से सिलेक्ट हो गई ग्रुप ए में। भाई साहब हम ग्रुप ए में आ गए और ग्रुप ए में हमारे अफगानिस्तान शायद वहाँ पे मंगोलिया के साथ तो उनका रहेगा ग्रुप, और वो जो है फोर्थ में आ गए, मतलब पोर्ट फोर से आ गए, पोर्ट थ्री से आ गए हमारे कुवैत। बहुत नाखुश हूँ भाई, बहुत टीम थी और कुवैत यहाँ पे मैं तो मानता नहीं था कि कुवैत आए, बट अनफॉर्चुनेटली कुवैत आ गया है। और कुवैत भाई पोर्ट थ्री की टीम नहीं, आपको ही पता है बेंच के वजह से पोर्ट थ्री में आ गया, नहीं तो ये पोर्ट टू की टीम है। और ये आ गई कुवैत हमारे किस्मत में। और उसके बाद आ गई कतार, फिर भी ठीक है on the pot one, I am okay to having Qatar there, क्योंकि Qatar better than Japan and other team, so Qatar ठीक है। India like having Qatar as a pot one decent है, उससे और बेहतर थोड़ा हो सकता है, ज़्यादा कुछ नहीं, ठीक है। बट कुवैत पॉट थ्री में नहीं, वो पॉट टू का टीम है भाई, पॉट थ्री में कुवैत नहीं चाहिए था हमें, कोई भी ले लो, लेबनान भी चलता मेरे लिए, but Kuwait no. But Kuwait होके थोड़ा दिक्कत हो गया, तो हम यहाँ पे जो खेलेंगे होम एंड अवे मैचेस खेलेंगे और ये चलता रहेगा, ऐसा नहीं एक साथ हो जाएगा जैसे हमारा Asian Games है या afc कप है ऐसा, या हम सैफ टूर्नामेंट खेले, कोई टूर्नामेंट बेसिस का नहीं है। तो यहाँ पे क्वालिफायर जो है नो रुक रुक के, मतलब कभी कभी हर महीना ऐसे मतलब ब्रेक ब्रेक में होगा, जिसका डेट मैं बता दो बता दूंगा आप लोगों को कि किस तरीके से ब्रेक से खेलेंगे। तो उससे क्या होता है ना, उससे थोड़ी दिक्कत हो जाएगी कि भाई आपको गेम में ना फॉर्म में नहीं आओगे, क्योंकि आप एक बार खेलोगे फिर बंद हो जाएगा, एक महीने के बाद फिर से खेलोगे तो दिक्कत हो जाती है कि आप बोलते हैं ना Stimac जी कि भाई isl बिगाड़ देती है, isl से बंदा आके उनके सिस्टम में बैठने को टाइम लगता है, और afc कप के लिए इसलिए चार वीक मांगा था, बट indian क्वालिफायर के लिए इतना टाइम नहीं है भाई, तो वो थोड़ी दिक्कत हो सकती है। जैसे कुवैत के साथ हम खेलने वाले हैं सोलह ग्यारह दो हज़ार तेईस, तो मतलब कुवैत के साथ हम ये साल खेलेंगे और एक बार, ठीक है, और वो भी होगा नवंबर में सोलह तारीख को। फिर इक्कीस, पाँच दिन के बाद हम खेलेंगे कतार से, ठीक है, तो ये दो मैच हो जाएंगे इक्कीस ग्यारह को, जो कि एवे होगा, मैं बता चुका हूँ ना आपको, चेंजेस होते रहेंगे। फिर हम होम मैच खेलेंगे अफगानिस्तान के साथ इक्कीस मार्च को, मार्च को समझना भाई, मार्च को, जब तक आप सीमा का कॉन्ट्रैक्शन होगा या नहीं वो भी हमें पता नहीं है। छब्बीस मार्च को एवे खेलेंगे india वर्सेस अफगानिस्तान। फिर हम खेलेंगे india वर्सेस कुवैत छः छः को, छः छः को, और ग्यारह छः को खेलेंगे कतार वर्सेस india, जो कि लास्ट में होगा, वो भी एवे मैचेस। तो पहला हमारा रहेगा अवे मैचेस जो कि कुवैत के साथ रहेगा, सोलह ग्यारह को स्टार्ट होगा और खत्म होगा कब, इलेवन छः, मतलब ऑलमोस्ट सात महीने तक ये जो है चलती रहेगी। तो इसलिए थोड़ी दिक्कत होती है ये ऐसे you know qualifying round जो है क्लियर करने के लिए, स्टॉप स्टार्ट स्टॉप स्टार्ट होता रहता है और हमारे Stimac जो रहेंगे नहीं रहेंगे पता नहीं है, हमारे प्लेयर्स तब तक छः सात महीने तक फिट रहेंगे या नहीं रहेंगे, फॉर्म हमारा सात महीने तक कंटिन्यू रहेगा या नहीं रहेगा, इवन sunilchhetri जी नेक्स्ट सात महीने तक हमारे पास रहेंगे या नहीं रहेंगे INDIAN TEAM में, ये भी पता नहीं है। सो बहुत कुछ क्लैरिटी जो है हमारे पास नहीं रहेगा, इसलिए यहाँ पे दिक्कत हो गई है कि हम यहाँ पे राउंड नेक्स्ट राउंड में जाने के लिए इतना ईजी नहीं होगा। बट हाँ, second yes we can do the second, but first थोड़ा दिक्कत है कि फर्स्ट यहाँ से हम होके जाएंगे, बट फर्स्ट होना इतना डिफिकल्ट नहीं है, आ, इतनी डिफिकल्ट है, फर्स्ट होना डिफिकल्ट है, second we can do it, but yeah as I said हमें अफगानिस्तान को जो भी होगा, अफगानिस्तान या मंगोलिया, I think Afghanistan जीतेगा और अफगानिस्तान को हम ढोकना है अच्छे से, और कुवैत के गेम पे हमें ड्रॉ नहीं चलेगा क्योंकि हमने दो बार ड्रॉ किया है भाई, कुवैत के अगेंस्ट में हमने दो बार ड्रॉ किया, हमने जीता नहीं है। So we have to keep in that mind के ड्रॉ यहाँ पे नहीं चलेगा, हमें दो होम एंड अवे में एक तो विन लेके आना है। बट या इसके ऊपर थोड़ा डिटेल में बात करेंगे जब मैचेस करीब आएगी, बट यही है मेरा opinion on Asian draw and Asian Games draw and FIFA qualifier. आपका क्या रहा है, आपको क्या लग रहा है कि हमारी fifa की जो ड्रॉ है वो ईजी है या टफ है? Let me know in the comment box. That's it for today. जय हिंद।